Hello everyone, welcome to PharmaRocks YouTube channel. PharmaRocks के यूट्यूब एजुकेशनल चैनल में आपका स्वागत है। आज के VIDEO LECTURE में हम डिटेल में स्टडी करेंगे ANTIHYPERLIPIDEMIC DRUGS के बारे में कि ये मेडिकेशंस को LIPID LOWERING DRUGS भी कहा जाता है और दूसरे वर्ड में उनको CHOLESTEROL LOWERING DRUGS भी कहते हैं। तो ये मेडिकेशंस के बारे में हम डिटेल स्टडी करेंगे ये VIDEO LECTURE के अंदर और जानेंगे कि उनके यूज़ क्या होते हैं, उनके डोज क्या रहते हैं, वर्किंग किस तरह से होता है और उनके साइड इफ़ेक्ट्स वगैरह के बारे में हम जानेंगे ये VIDEO LECTURE के अंदर डिटेल में। तो ये मेडिकेशंस ऐसी है कि जो हमारे रक्त के अंदर कोलेस्ट्रॉल की जो मात्रा है उसको कम करने की काम करती है। तो ये मेडिकेशंस की डिटेल स्टडी करते हैं और जानते हैं उनके बारे में। तो expert lecture by Amar sir, assistant professor and founder of PharmaRocks. Thank you for being PharmaRocks family. Updated रहिए फार्मा नॉलेज के साथ, एक्सेस करिए study material, test series and disease and medicine related course PharmaRocks के ऐप ऊपर। तो अब आप अलग-अलग डिसीज़ और उनके बेस, मेडिसिन, उनके बेसिक यूज़, अलग-अलग डिसीज़ और उनके ट्रीटमेंट, साथ ही मेडिकेशंस के डोज, साइड इफेक्ट, वार्निंग, सभी के बारे में डिटेल में स्टडी कर पाओगे PharmaRocks की ऐप ऊपर, कि जहाँ पे आप मेडिसिन रिलेटेड लेक्चर, उनके पीपीटी, पीडीएफ्स वगैरह एक्सेस कर पाओगे। तो डाउनलोड करिए PharmaRocks और अफोर्डेबल प्राइस में एक्सेस करिए ये कोर्सेज को। तो study material, test series and VIDEO LECTURE के लिए जरूर से डाउनलोड करिए PharmaRocks. तो अब समझते हैं ANTIHYPERLIPIDEMIC DRUGS के बारे में। तो ये ऐसे मेडिकेशंस कहे जाते हैं कि इनका जो बेसिक रोल ऐसा है कि जो हमारे बॉडी के अंदर लिपिड का जो लेवल है उसको कम करने का काम करती है। तो लिपिड की एज अ फैट हमारी बॉडी के अंदर जमा होता है कि लिपिड या फिर हम कहें फैट या फिर जो कोलेस्ट्रॉल होता है तो उसको कम करने वाली ये मेडिकेशंस कही जाती है और उनको LIPID LOWERING DRUGS भी हम कहते हैं। और उनका जो बेसिक इन्वॉल्वमेंट जो होता है तो वो होता है कि जो लिपिड के लेवल को कम करना एंड जो लिपोप्रोटीन्स होते हैं उनके लेवल को कम करता है ये मेडिकेशन। तो ख़ास आप यहाँ पे एक ध्यान रखिए कि जो लिपोप्रोटीन्स होते हैं वो खासकर दो तरीके से होते हैं। एक लिपोप्रोटीन होते हैं हाई डेंसिटी कि जिनको हम कहते हैं HDL, और दूसरे होते हैं लो डेंसिटी कि जिसको कहा जाता है LDL। तो ये जो मेडिकेशन है यूजुअली LDL का जो लेवल है वो कम करती है, because ये जो लिपोप्रोटीन है LDL लो डेंसिटी वाला, तो वो हमारे लिए काफ़ी बैड है, उसके काफ़ी हार्मफुल इफेक्ट होती है। और स्पेशली आप यहाँ पे जो डायग्राम है उसके ऊपर ध्यान देंगे तो ये वाले डायग्राम के अंदर जो ब्लड वेसल दिखाई गई है हमारी वो है नॉर्मल, कि जहाँ से हमारा ब्लड जो है वो अच्छे से फ्लो होता है, कि जो हमारी आर्टरीज होती है कि जहाँ पे ऑक्सीजन वाला ब्लड जो है वो फ्लो होता है। तो वो आर्टरीज के अंदर देखो यहाँ पे जो ये लिपिड जमा हो चुका है कि जिसको हम कहते हैं LDL की जो येलो कलर के जो यहाँ पे जो डिपॉजिट हमें देखने को मिल रहा है वो है low-density lipoprotein. अब ये low-density lipoprotein वहाँ पे जमा होता जाता है तो उसके कारण क्या होता है कि ये जो ब्लड वेसल्स है वो हो जाती है काफ़ी नैरो। अब वो नैरो हो जाने के कारण उनका डायमीटर कम हो जाता है, वहाँ पे ब्लॉकेज हो जाता है और ब्लड फ्लो में काफ़ी डिफ़िकल्टी होती है। और उसके कारण क्या होता है कि कई बार हार्ट अटैक के प्रॉब्लम होते हैं, स्ट्रोक के प्रॉब्लम होते हैं। तो ये सब इस चीज़ को सॉल्व करने के लिए कि HDL जो है वो उसकी मात्रा बढ़े, क्योंकि वो गुड कहा जाता है लिपोप्रोटीन, और LDL की मात्रा जो है वो कम हो, उस लिए खासकर ये मेडिकेशंस जो है वो बेसिकली यूज़ होती है। तो ये मेडिकेशंस के अब हम अलग-अलग नाम देखें तो सबसे पहले देखो उनको हाइपोलिपिडेमिक एजेंट भी कहा जाता है कि हाइपो मतलब कि कम करना, रिड्यूस करना। क्या रिड्यूस करेगी? तो लिपिड को रिड्यूस करेगी या फिर लिपिड के लेवल को जो है वो रिड्यूस करने वाली ये मेडिकेशन, तो जिसके कारण उसको कहा जाता है हाइपोलिपिडेमिक एजेंट। दूसरे वर्ड में उनको CHOLESTROL LOWERING DRUGS भी कहा जाता है। तीसरा उसका जो नाम है कि ANTIHYPERLIPIDEMIC एजेंट, कि हाइपर हो चुका है लिपिड, मतलब कि आपकी बॉडी के अंदर लिपिड की मात्रा जो है वो बढ़ चुकी है हाइपर, तो उसके सामने जो मेडिकेशंस कि उनके सामने जो एंटी, उनके सामने जो मेडिकेशंस हम यूज़ करेंगे उसको कम करने के लिए वो हो गई ANTIHYPERLIPIDEMIC एजेंट। चौथा उनको कहा जाता है LIPID LOWERING DRUGS. तो ये चारों नाम जो है वो अलग-अलग एक ही मेडिकेशन से कि जिनको हम कहते हैं LIPID LOWERING DRUG भी कहते हैं। और उनका बेसिक कॉन्सेप्ट होता है हमारी बॉडी के अंदर LDL की जो low-density lipoprotein है कि जो काफ़ी बैड कहा जाता है कि उनकी मात्रा बढ़ने से बॉडी के अंदर जो है वो काफ़ी अलग-अलग कॉम्प्लिकेशंस होते हैं, ब्लड वेसल्स का नैरो होना, वहाँ पे कोलेस्ट्रॉल जमा होना, तो ये सब प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए ये मेडिकेशंस जो है वो बेसिकली यूज़ की जाती है। तो anti hyperlipidemic agents promote the reduction of lipid level in blood, कि जैसे यहाँ पे दो डायग्राम आप देख रहे हैं, तो ये मेडिकेशंस क्या करती है, रिड्यूस करती है LDL का लेवल, कि यहाँ पे आप जो येलो कलर का ये जो देख रहे हैं वो है LDL, low-density lipoprotein जिसको हम कहते हैं, कि जो ऐसा कोलेस्ट्रॉल है कि जो काफ़ी बैड है, वो हमारी हेल्थ के लिए अच्छा नहीं है। और सेकंड ये मेडिकेशंस क्या करती है, रिड्यूस करती है ट्राइग्लिसराइड्स के लेवल को, कि जिसको शॉर्ट में कई बार टीजी कहा जाता है, ट्राइग्लिसराइड्स। एंड साथों साथ हेल्प करती है high-density lipoprotein की जो अच्छा वाला कोलेस्ट्रॉल है, गुड कोलेस्ट्रॉल जो कहा जाता है, उसके लेवल को ये इम्प्रूव करती है। मतलब कि इस तरह से हम लिख सकते हैं, साइंटिफिकली लिखना हो तो, कि ये मेडिकेशंस क्या करेगी, LDL को रिड्यूस करेगी, साथों साथ टीजी को भी रिड्यूस करेगी, और तीसरा हम लिखे तो HDL जो है उसको ये करेगी इंक्रीज। अब HDL की अच्छी मात्रा होना बॉडी के अंदर ज़रूरी है और LD और टीजी जो है वो कम होना चाहिए, कि जिससे कोई कॉम्प्लिकेशंस ना हो। कि ये जो ब्लड वेसल है ये आप देखो तो काफ़ी हेल्दी है, अच्छी है, because यहाँ पे आप देखो तो ये, ये जो ब्लू कलर के जो डॉट्स दिखाए गए हैं वो है HDL है। तो देखो HDL ज़्यादा है ये ब्लड वेसल्स के, अ, ब्लड फ्लो के अंदर, और येलो कलर के जो LDL है वो काफ़ी कम अमाउंट में, जिससे हम कह सकते हैं कि जो ये हेल्दी कंडीशन है, अच्छे से ब्लड फ्लो जो है वो हो पाएगा और अलग-अलग हमारे ऑर्गन और ऑर्गन सिस्टम को ब्लड मिलेगा। बट इश्यू तब होता है कि जब LDL बढ़ता जाता है, कि यहाँ पे ऊपर वाले डायग्राम में देखो ये जो है कि यहाँ पे LDL की मात्रा बहुत ज़्यादा है, कि जो येलो कलर का जितना भी पोर्शन है वो हमारे ब्लड वेसल्स के अंदर जमा होता जाता है और वो उसको नैरो कर देते हैं, कि जिससे ब्लड फ्लो होने में डिफ़िकल्टी होती है। कई बार वो ब्लॉक भी हो जाते हैं, कि जिसको हम, अ, कहते हैं कि जो, जो नलिया ब्लॉक होना जो कहा जाता है वो खासकर प्रॉब्लम होता है कि जो हार्ट से अलग-अलग ऑर्गन और ऑर्गन सिस्टम के और ब्लड ले जाने वाली जो अलग-अलग हमारी आर्टरीज होती है वहाँ पे ब्लॉकेज होना, तो ये प्रॉब्लम्स जो है वो क्रिएट होते हैं। तो H D L versus L D L को हम समझे तो HDL का फुल फॉर्म होता है high-density lipoprotein, की जो एक गुड कोलेस्ट्रॉल कहा जाता है और एब्जॉर्ब करता है cholesterol and carries it back to the liver, कि जो कोलेस्ट्रॉल जमा होता है उसको वापस जो है वो लीवर में ले जाता है एंड लीवर जो है वो हमारी बॉडी में से उसको फ्लश कर देता है, because उसका जो है आगे जाके अच्छे से लिपिड मेटाबॉलिज्म कर देगा और उससे हमें एनर्जी मिलती है। तो high level of HDL cholesterol can lower the risk for heart disease and stroke, कि अगर आपके बॉडी के अंदर HDL की मात्रा ज़्यादा है तो आपकी जो है वो हेल्दीनेस दिखाता है कि आपके हार्ट डिसीज़ के कोई भी रिस्क नहीं है आपके लिए, ना ही कोई स्ट्रोक के रिस्क है, कि जो आपका रिस्क जो है वो लो हो जाता है, लोअर हो जाता है रिस्क कि जब HDL का लेवल ज़्यादा है। उससे कम्प्लीटली विपरीत बात आती है LDL के लिए। तो LDL को कहा जाता है ली, अ, low-density lipoprotein, कि जो एक बैड कोलेस्ट्रॉल जो है वो कहा जाता है, और जब इसकी मात्रा बढ़ती है तो क्या होता है, तो वो एक्यूमुलेट होता है ब्लड वेसल्स के अंदर और उनको आगे जाके कर देता है काफ़ी नैरो।
They reduce the blood flow and block the blood vessel, कि जो ब्लड फ्लो अच्छे से हमारे ब्लड वेसल्स में से ये जो फ्लो होता है उसको ये ब्लॉक कर देगा। And high level of LDL, कि जो LDL बढ़ा तो इंक्रीज होगा आपका risk heart disease and stroke के लिए, कि जो हार्ट स्ट्रोक होता है, हार्ट अटैक कई बार आ जाता है, स्ट्रोक होता है, हार्ट के रिलेटेड जितने भी अलग अलग डिसीज़ होती है या फिर ब्लड वेसल्स का नैरो हो जाना, ये सभी प्रॉब्लम होते हैं जब आपको आपकी बॉडी के अंदर LDL का लेवल बढ़ता है। तो इस तरह से ये डायग्राम में भी आप देखो कि जो HDL नॉर्मल आर्टरी के अंदर आप देखो कि जो हार्ट से, हार्ट में से जो ब्लड है उसको अलग-अलग ले जाती है ऑर्गन्स की ओर, कि जिसको हम कहते हैं आर्टरीज। तो जब ये ब्लू कलर के आप ये डॉट्स देख रहे हैं कि जो L D, H D L हम कहते हैं तो वो ज़्यादा है तो नॉर्मल आर्टरी कही जाती है, बट समझो कि LDL की मात्रा ज़्यादा है कि जिसको हम कहते हैं low-density lipoprotein, और उसकी मात्रा बढ़ने से आर्टरी जो है वो इस तरह से नैरो हो जाती है। अब देखो ये नैरो आर्टरी में से ब्लड फ्लो जो है वो अच्छे से नहीं हो पाता, जिससे हार्ट को जो है वो ज़्यादा प्रेशर करना पड़ता है ब्लड को पंप करने के लिए, और हार्ट के ऊपर जो वर्कलोड है वो बढ़ जाता है ब्लड को पंप करने के लिए, और इसी के कारण फिर हार्ट रिलेटेड डिसीज़ होते हैं, और जो अटैक आता है जिसको हम कहते हैं कि जो स्ट्रोक के प्रॉब्लम होते हैं, हार्ट फेलियर के जो प्रॉब्लम्स होते हैं, तो ये सब प्रॉब्लम होते हैं कि जब ये LDL बढ़ता जाता है और ये आर्टरीज को जो है वो नैरो करता है और आगे जाके वो आर्टरीज ब्लॉक भी हो जाती है। तो अब क्या अलग-अलग यूजेस है ये मेडिकेशंस के, तो जैसे अभी हमने ये प्रॉब्लम की बात की तो यही प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए जो LDL बढ़ जाता है उसी को कम करने के लिए मेडिकेशंस यूज़ की जाती है कि हाई लेवल ऑफ लिपिड है, हाई लेवल ऑफ फैट है, कोलेस्ट्रॉल है कि जो आपके ब्लड के अंदर जमा है, कि जिसको मेडिकल टर्म के अंदर कहा जाता है hyperlipidemia, कि ऐसे पेशेंट के जिनके बॉडी के अंदर लिपिड की मात्रा बहुत ही ज़्यादा है और कोलेस्ट्रॉल में भी low-density lipoprotein की जो मात्रा जो है वो ज़्यादा है, तो उनके इलाज में ये मेडिकेशंस यूज़ की जाती है। फिर जो Atherosclerosis की जो हम कंडीशन कहते हैं कि ये जो डायग्राम के अकॉर्डिंग टू Atherosclerosis में क्या होता है कि जो आर्टरीज होती है वहाँ पे फैट जो है वो जमा होता जाता है, जिसके कारण ये आर्टरीज जो है वो ब्लॉक हो जाती है या फिर वो नैरो हो जाती है। तो उसके इलाज में जो है वो ट्रीट किया जाता है। और जब किसी के बॉडी के अंदर LDL का लेवल हाई है तो उसको भी रिड्यूस करने के लिए ये मेडिकेशंस जो है वो बेसिकली यूज़ की जाती है। अब उनके एग्जाम्पल्स हम देखें तो कौन से अलग-अलग मेडिकेशंस ANTIHYPERLIPIDEMIC एजेंट्स में आएंगे, तो सबसे पॉपुलर जो मेडिकेशंस है वो है स्टेटिन्स। तो स्टेटिन्स को फार्माकोलॉजिकली कहा जाता है H M G coenzyme A reductase inhibitor, मतलब कि ये H M G coenzyme A की जो एक्टिविटी है रिडक्टेज एंजाइम, उसकी एक्टिविटी को इनहिबिट करके अपनी फार्माकोलॉजिकल एक्शन देते हैं। उनके एग्जाम्पल हम देखें तो Lovastatin करके मेडिकेशन है, वो भी एक काफ़ी फेमस है। फिर Simvastatin, तो Lovastatin का आप यहाँ पे देखो डॉक्टर रेड्डीज का ये फॉर्मुलेशन देख रहे हैं कि जिसके टैबलेट से 10 मिलीग्राम के टैबलेट देख रहे हैं और ये सभी मेडिकेशंस रहती है R X only, prescription based medications रहती है कि प्रॉपर अच्छे से डायग्नोसिस के बाद HDL और LDL की रिपोर्ट या फिर टीजी की अच्छे से रिपोर्ट निकालने के बाद ही ये मेडिकेशंस जो है वो पेशेंट को प्रिस्क्राइब की जाती है। फिर Simvastatin जो मेडिकेशन है कि ये भी आप देखो तो 10 मिलीग्राम का यहाँ पे उसका फॉर्मुलेशन आप देख सकते हैं। और Pravastatin करके मेडिकेशन आती है कि जो 40 एम जी की डोज में भी अवेलेबल है। Atorvastatin जो है वो काफ़ी फेमस है, लिपिटर कि जो उसका ब्रांड नेम है कि जो फाइज़र का फेमस प्रोडक्ट है कि जिसके फिल्म कोटेड टैबलेट्स आते हैं और ये सालों से यूज़ होने वाला एक ANTIHYPERLIPIDEMIC DRUGS है। फिर Rosuvastatin करके आता है, Pitavastatin, तो ये सभी के पीछे आप देखो स्टेटिन जो है वो कॉमन है, तो उनको शॉर्ट में स्टेटिन्स भी कहा जाता है। फिर हम देखें दूसरा काज तो वो है बाइल एसिड सेक्यूस्ट्रंट्स कि जिनको एक रेजिन्स कहा जाता है कि एक नेचुरली रेजिन्स है कि उनके एग्जाम्पल हम देखें तो कोलेस्टायरामाइन है और दूसरा है Colestipol. तो Colestipol के आप यहाँ पे देखो कि जो एमनिल फार्मास्यूटिकल्स का बनाया हुआ ये आप प्रोडक्ट देख रहे हैं कि एक ग्राम के ये जो है वो टैबलेट्स है, प्रिस्क्रिप्शन बेस है आर एक्स ओनली और Colestipol पोल हाइड्रोक्लोराइड की जो उसका सॉल्ट कंपोजिशन है उसके ये टैबलेट जो है वो मार्केट के अंदर अवेलेबल है कि ये एक टाइप के रेजिन्स कहे जाते हैं, रेजिन कंटेनिंग मेडिकेशंस कही जाती है। दूसरा हम देखें तो वो है कोलेस्टायरामाइन के जो ओरल सस्पेंशंस आते हैं खासकर, तो ये अजंता फार्मा का प्रोडक्ट देख रहे हैं कि जो ओरल सस्पेंशन है तो ये भी यूज़ किया जाता है कई बार कॉम्बिनेशन में स्टेटिन्स के साथ। तीसरा हम देखें तो जो लिपोप्रोटीन्स है कि लाइपेज एक्टिवेटर्स कहा जाता है कि लिपोप्रोटीन लाइपेज एक्टिवेटर्स, तो ये जो मेडिकेशंस है वो फाइब्रेट्स के नाम से सबसे ज़्यादा फेमस है कि उनको फाइब्रेट्स कहा जाता है कि जो LIPID LOWERING DRUGS के तौर पे काम करती है। P P A R alpha activators है कि जिसको पैराक्सोजाम प्रोलिफेरेटर एक्टिवेटेड रिसेप्टर जो है उनको एक्टिवेट करने वाले ये मेडिकेशंस कहे जाते हैं, या फिर लिपोप्रोटीन लाइपेज एक्टिवेटर्स भी उनको कहा जाता है। तो उनके एग्जाम्पल्स हम देखें तो वो है Clofibrate से, फिर बेजाफाइब्रेट करके आता है, Fenofibrate और चौथा जो है वो है जेम फाइब्रोजिल। तो ये चार ऐसे मेडिकेशन है कि जो फाइब्रेट्स क्लास के कहे जाते हैं। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि जो ट्रॉइका का ये जो प्रोडक्ट देख रहे हैं कि फेनोफाइब्रेट्स की जो टैबलेट एज पर आईपी कि आईपी के अकॉर्डिंग टू इंडियन फार्माकोपिया के अकॉर्डिंग टू उनके मोनोग्राफ के अकॉर्डिंग टू ये 145 मिलीग्राम के जो टैबलेट्स जो है वो बनाए गए हैं। फिर नेक्स्ट हम देखें तो ये एक हर्बल सप्लीमेंट भी हम कह सकते हैं कि जो है निकोटिनिक एसिड की, जिसको हम कहते हैं बी थ्री, कि जो हमारे अलग-अलग जो न्यूट्रिशनल सोर्सेज में से भी ये मिल जाता है, जो अलग-अलग हमारे प्लांट्स है उसमें से भी ये बी थ्री जो है वो मिल जाता है, कि जिसको निकोटिनिक एसिड कहा जाता है, कि जो lipolysis and triglyceride synthesis inhibitor के तौर पे काम करता है, कि जो ट्राइग्लिसराइड्स जो होते हैं, टीजी का जो फॉर्मेशंस होता है, तो उनके सिंथेसिस को इनहिबिट करने वाले मेडिकेशन, तो it is effective in lowering LDL की जो LDL है कि low lipid low density lipoprotein है जो है हमारा, उसको रिड्यूस करता है, ट्राइग्लिसराइड को भी रिड्यूस करता है, और तीसरा इंक्रीज करता है HDL की, जो हमारा मेन कॉन्सेप्ट है कि ये ऐसी दवाइयाँ होनी चाहिए कि जो टीजी को रिड्यूस करे, LDL को भी रिड्यूस करे और HDL को इंक्रीज करे। तो ये जो बी थ्री है तो उसका जो रोल है यहाँ पे कि निकोटिनिक एसिड के तौर पे ये काम करते हैं। इवन ये प्रोडक्ट भी आप देखो कि हेल्थ फॉर ऑल करके है कि जिसको ब्रांड नेम दिया गया है कोलेस्टेकट करके नाम दिया गया है कि जो कोलेस्ट्रॉल को कम करता है। पांचवा क्लास देखें हम ये मेडिकेशंस के अंदर तो वो है स्टेरॉल एब्जॉर्प्शन इनहिबिटर कहा जाता है, और उनके अंदर एक ही मेडिकेशन है जिसका नाम है Ezetimibe. तो Ezetimibe के जो मेडिकेशंस है वो भी और हाई ब्लड कोलेस्ट्रॉल को ट्रीट करने के लिए यूज़ किया जाता है कि आपके ब्लड के अंदर कोलेस्ट्रॉल की मात्रा ज़्यादा है तो उसको ट्रीट करने के लिए ये प्रिस्क्राइब की जाती है। और दूसरे जो लिपिड की जो एबनॉर्मलिटीज़ के लिपिड की HDL और LDL में जो प्रॉपर बैलेंसिंग होना चाहिए कि HDL जो है वो ज़्यादा होना चाहिए, LDL कम होना चाहिए, बट ये समझो कि रिवर्स हो चुका है तो उसको ठीक करने के लिए भी ये मेडिकेशंस यूज़ की जाती है। फिर स्पेशली ये मेडिकेशंस जो है वो हमने जो प्रीवियस मेडिकेशंस जो देखे कि स्टेटिन्स वगैरह देखे उनके साथ कॉम्बिनेशंस में यूज़ की जाती है, या फिर कई बार फाइब्रेट्स के साथ भी कॉम्बिनेशन में होते हैं। और जो सिंगल जो है वो काफ़ी कम प्रेफर की जाती है, बट उनके जो कॉम्बिनेशंस होते हैं स्टेटिन्स के साथ वो ज़्यादा प्रेफरेबल है। कि यहाँ पे आप देखो कि Atorvastatin एंड Ezetimibe की ये जो टैबलेट जो है वो कॉम्बिनेशन में है, तो ये ज़्यादा प्रीफर किया जाता है कंपेयर टू इजेडॉक टेन, because जिसमें एक सिंगल कॉम्बिनेशन है, जबकि LDL जो है वो आपका बहुत ही ज़्यादा बढ़ गया तो उस वक्त कॉम्बिनेशन जो है वो ज़्यादा बेस्ट रहते हैं कि स्टेटिन्स एंड Ezetimibe का कॉम्बिनेशन। और उसका हम डोज देखें तो स्पेशली डोज रहता है उसका 10 मिलीग्राम वंस अ डे, कि पेशेंट जो है वो एक ही बार दिन में लेता है ये टैबलेट कि वन ज़ीरो ज़ीरो के दिन में सिर्फ एक ही बार 10 मिलीग्राम जितना डोज जो है वो पेशेंट को मिलना चाहिए। तो अब सभी मेडिकेशंस के डोज समझ लेते हैं अच्छे से। तो Lovastatin जो हमने सीखा स्टेटिन्स, तो उसका जो डोज है वो है 10 से लेकर 40 मिलीग्राम पर डे कि जो मिनिमम डोज हम देखें तो 10 से 40 मिलीग्राम पर डे आप दे सकते हैं, बट मैक्सिमम डोज उसका रहता है 80 एम जी कि मैक्सिमम टॉलरेटेड डोज हम कहें पेशेंट के लिए कि जो वो टॉलरेट कर सकते हैं तो वो रहेगा 80 M G per day. पर यूजुअली लोअर डोज से ही ट्रीटमेंट स्टार्ट की जाती है और उसी से पेशेंट जो है वो खासकर ठीक हो जाते हैं। Simvastatin की बात करें तो उसके डोज रहते हैं 5 से 20 मिलीग्राम पर डे और उसका भी मैक्सिमम डोज रहता है 80 मिलीग्राम जितना। Pravastatin की हम बात करें तो उसका डोज रहता है 10 टू 40 एम जी पर डे और उसका मैक्सिमम डोज रहता है 40 एम जी। तो मिनिमम 10, 20, 30 या फिर मैक्सिमम 40 एम जी पर डे में यूज़ किया जाता है। Atorvastatin की हम बात करें तो वो 10 से 40 एम जी और मैक्सिमम उसका डोज रहता है 80 एम जी पर डे। फिर जो Rosuvastatin है वो स्टार्ट की जाती है 5 मिलीग्राम वंस अ डे से और ज़रूरत पड़ने पर ही 20 एम जी पर डे जो है वो डोज किया जाता है। और जो Pitavastatin है तो Pitavastatin का जो डोज रहेगा वो रहेगा 1 से लेकर 4 मिलीग्राम पर डे। तो खासकर ये पर डे वाले डोज आपको खास अच्छे से याद रखना है कि कितना डोज जो है वो पर डे जो है वो सेफ रहता है पेशेंट्स के लिए। सेकंड हम बात करें तो जो P P A R alpha activators की, जिसको हम फाइब्रेट्स कहते हैं, तो फाइब्रेट्स के हम डोज देखें तो Clofibrate जो है वो भी आउट ऑफ यूज़ है, उसको जो है वो मेडिसिनली यूज़ नहीं किया जाता। तो ये खास आप ध्यान रखें कि Clofibrate जो है वो भी आउट ऑफ यूज़ है। सेकंड हम देखें तो जो बेजा फाइब्रेट्स है उसका जो डोज होता है 200 मिलीग्राम टी डी एस, मतलब कि 3 टाइम्स अ डे, कि दिन में 3 बार जो है वो पेशेंट ले सकता है खाने के साथ 200 मिलीग्राम जितना उसका डोज रहेगा। फिर और फेनोफाइब्रेट्स भी 200 एम जी में यूज़ किया जाता है, बट ये ओ डी मतलब कि वंस अ डे, दिन में एक ही बार जो है वो 200 मिलीग्राम जितना डोज या फिर उससे कम डोज की। जैसे आप देखो Fenofibrate के आप 145 मिलीग्राम के ये टैबलेट यूज़ करते हैं तो ये मेडिकेशंस जो है वो खासकर आपको दिन में एक ही बार जो है वो लेनी चाहिए कि इस तरह से 100, because 145 milligram भी आपके high-density High protein high LDL है समझो कि आपका LDL, तो उसको कम करने के लिए जो मेडिकेशन इनफ रहेगी। फिर जैम फाइब्रोजिल की हम बात करें तो वो 300 से लेकर 600 मिलीग्राम बीडी मतलब कि दिन में दो बार जो है वो पेशेंट यूज़ कर सकते हैं, डिपेंड ऑन द कंडीशन कि किस तरह से उनके रिपोर्ट्स है। तो यहाँ पे देखो 300 मिलीग्राम के जो टैबलेट्स आते हैं, तो अगर कंडीशन ऐसी है तो दिन में दो बार जो है वो पेशेंट यूज़ करता है प्रॉपर 12 आवर्स के टाइम इंटरवल के अंदर। अब उनके साइड इफ़ेक्ट्स डिस्कस करें तो जो कॉमन साइड इफ़ेक्ट की हम बात करेंगे तो उनके कारण इनडाइजेशन जैसा पर्सन फील कर सकता है कि स्टमक इनडाइजेशन की कंडीशन हो सकती है। फिर ईचिंग जैसा कि आपके स्किन के ऊपर ऐसे एलर्जिक रिएक्शंस हो जाए और वहाँ पे आपको जो है वो ईचिंग करने का मन हो या फिर ऐसे ही स्किन के ऊपर ईचिंग जो है वो आपको हो सकती है, खुजली हो सकती है। फिर कॉफ जैसा फील होकर हो सकता है आपके अंदर, नोजिया वॉमिटिंग जैसा हो सकता है, फटीग, डिजीनेस या फिर फटीग जो थकान हो जाती है ऐसा फील हो सकता है आपको, डायरिया हो जाते हैं कुछ लोगों को इनके साइड इफेक्ट के तौर पे, एंड टेम्पररी रेडनेस हो जाती है फेस एंड नेक पे। तो ये सब साइड इफेक्ट्स जो है वो कुछ कॉमन साइड इफेक्ट कहे जाते हैं ANTIHYPERLIPIDEMIC DRUGS के। अब उनके कॉन्ट्रा इंडिकेशन समझे तो किन लोगों को ये मेडिकेशंस यूज़ नहीं करनी है। तो सबसे पहले कि जिनको H M G coenzyme reductase inhibitors की एलर्जी है, जैसे कि आपको स्टेटिन्स की एलर्जी है तो उसको यूज़ ना करें। उसी तरह से आपको फाइब्रेट्स की समझो कि एलर्जी है तो भी उसको यूज़ ना करें। और किसी भी जितने भी हमने अभी एग्जांपल्स देखे उसमें से किसी भी मेडिकेशंस की आपको एलर्जी हो जाती है तो ये मेडिकेशंस को अवॉइड करने चाहिए। एंड आप जो है वो हाइपर सेंसिटिव रिएक्शंस फील करते हैं ये मेडिकेशंस को लेने के बाद, तो भी आप जो है उसको लेना बंद कर दें और आपके डॉक्टर या फिर फार्मासिस्ट को तुरंत कांटेक्ट करके उनके अल्टरनेटिव दूसरे मेडिकेशन जो है वो आप प्रिस्क्राइब करवा सकते हैं। फिर बात करें तो प्रेगनेंसी के अंदर इसको यूज़ नहीं किया जाता है कि प्रेगनेंसी एंड लैक्टेशन पीरियड में ये मेडिकेशंस जो है वो कॉन्ट्राइंडिकेशंस के लिस्ट में कि उनको यूज़ नहीं ही करना है, सेफ नहीं होती प्रेगनेंसी के अंदर यूज़ करने से। फिर इम्पेयर एंडोक्राइन फंक्शन, एंडोक्राइन मतलब कि आपके बॉडी के अंदर जो हार्मोन्स है उनका ऑलरेडी इम्बैलेंस है, तो जिनके बॉडी के अंदर हार्मोनल इम्बैलेंस है किसी भी तरह का तो भी आप यूज़ ना करें। रीनल इम्पेयरमेंट है कि आपकी जो किडनीज है वो अच्छे से काम नहीं कर रही, किडनी रिलेटेड आपको प्रॉब्लम है तो भी ये मेडिकेशंस यूज़ नहीं करनी चाहिए। फिर एक्टिव लीवर डिसीज़, किस तरह से लीवर हमारा हेल्दी होता है बट जो लीवर डिसीज़ वाले लोगों को इस तरह का जो लीवर जो है वो हो जाता है। तो एक्टिव लीवर डिसीज़ है या फिर लीवर फेलियर के आप पेशेंट है तो भी ये मेडिकेशंस को यूज़ नहीं करनी चाहिए। तो ये था हमारा video lecture specially on anti hyperlipidemic drugs जो आप मेडिसिन रिलेटेड कोर्स आप एक्सेस कर पाओगे PHARMAROCKS के आप ऊपर, कि मेडिसिन के बेसिक यूज़ के बारे में जाने, उनके डोज, साइड इफ़ेक्ट्स, वार्निंग क्या रहती है, कॉन्ट्रा इंडिकेशंस क्या होते हैं, तो पूरी जानकारी आपको सही से मिलेगी सरल भाषा में, वो भी अफोर्डेबल प्राइस के अंदर एक साल तक। तो वैलिडिटी रहेगी कोर्स की एक साल और अफोर्डेबल प्राइस में आप ये कोर्स को एक्सेस कर पाओगे कि जो हमारे मेडिसिन रिलेटेड लेक्चर, उनके पीडीएफ, पीपीटीज सब आप जो है वो आसानी से एक्सेस कर पाओगे। तो ज़रूर से डाउनलोड करिए PHARMAROCKS और एक्सेस करिए study material, test series and video lecture को। कोई भी क्वेरी हो तो ये नंबर पे आप जो है वो व्हाट्सएप जो है वो हमें कर सकते हैं। लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स के अंदर जो है वो मिल जाएगी। तो study material, test series and video lecture के लिए डाउनलोड करिए आप PHARMAROCKS की जो एंड्रॉयड एप्लीकेशन है गूगल प्ले स्टोर पे, Apple iPhone app on app store, link आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स के अंदर मिल जाएगी। So good luck and all the best.